हेलो दोस्तों, मैं करण उदयपुरिया आप सबका स्वागत करता हूं हमारे संडे स्पेशल की इस सीरीज़ में। तो आज फिर से मैं आप सबके लिए एक बहुत ही अच्छा पज़ल लेके आया हूं, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसे कुछ लोग MagicSquares के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे सॉल्व किया जाए। तो दोस्तों, आपने क्वेश्चन ट्राई किया होगा एक बार तो करने का, अगर हो गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं, चलिए सीखते हैं। तो पहली बात, इसको अप्रोच कैसे करा जाए, लाइन ऑफ थिंकिंग क्या होना चाहिए, पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है one two three four five six seven eight nine, nine blocks available है हमारे पास, और ये नाइन ब्लॉक्स को हमें नाइन नंबर से भरने हैं। वन से नाइन तक नौ नंबर से नौ ब्लॉक को भरना है। कंडीशन ये दे रखा है कि इस ब्लॉक का सम फिफ्टीन होना चाहिए, इस ब्लॉक का सम फिफ्टीन होना चाहिए, इस ब्लॉक का सम फिफ्टीन होना चाहिए, सबका सम फिफ्टीन होना चाहिए, प्लस सारे डायगोनल्स का सम भी इवन फिफ्टीन होना चाहिए। कंडीशन तो समझ आ गया हम लोग को। तो अब कैसे अप्रोच किया जाए, हमें क्वेश्चन तो समझ आ गया है, ये भी पता चल गया कि हर एक रो कॉलम डायगोनल का सम फिफ्टीन होना चाहिए, पर कौन से नंबर कहाँ रखें, चलिए अप्रोच देखते हैं कैसे किया जाए। लेट्स से अगर हम इधर कुछ भी नंबर रखते हैं, कुछ भी कुछ भी नंबर रख दिया, वन रख दिया, तो ये जो वन है उसे ये रो में अपना कंट्रीब्यूशन देना है, ये रो में भी अपना कंट्रीब्यूशन देना है, और कहाँ कंट्रीब्यूशन देना है, इधर भी देना है। तो ये एक नंबर को तीन जगह अपना कंट्रीब्यूशन देना है ताकि सब मिलके फिफ्टीन हो, है ना। अगर वैसे ही सिमिलरली अगर कोई नंबर मैं इधर रखता हूँ, रख सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है, तो ये नंबर को कहाँ कंट्रीब्यूशन देना है, अब आप सोच के बताइए। इसको इधर कंट्रीब्यूशन देना है ऑब्वियसली फिफ्टीन होने के लिए आराम से, और कहाँ, इधर भी देना है कंट्रीब्यूशन फिफ्टीन होने के लिए, और कहाँ, अब इधर तो कोई डायगोनल है नहीं, तो यहाँ दो जगह ही कंट्रीब्यूशन देना है। तो फाइनली तो अगर कोई नंबर इधर रहता है, कोई नंबर इधर रहता है, कोई नंबर इधर रहता है, या कोई नंबर इधर रहता है, उससे कंट्रीब्यूशन कितना जगह देना है, सोचिए, दो जगह। और ऐसे कितने नंबर है, चार। वैसे ही अगर कोई नंबर इधर रहता है, कोई नंबर इधर रहता है, कोई इधर रहता है, कोई इधर रहता है, उससे कंट्रीब्यूशन कितनी जगह देना है, तीन जगह। और ऐसे कितने नंबर है, एक दो तीन चार। तो अब आप समझ ही गए होंगे आराम से। और कोई नंबर अगर बीच में रहता है, एक नंबर बीच में रहा, इससे कंट्रीब्यूशन कितनी जगह देना है आप सोचिए, इससे बीच में देना है, इधर देना है, इधर देना है, इधर देना है। कंट्रीब्यूशन मतलब आप समझ पा रहे होंगे, मतलब ये नंबर को इस रो को फिफ्टीन बनाने में हेल्प करना है, इस कॉलम को फिफ्टीन बनाने में हेल्प करना है, इस डायगोनल को फिफ्टीन बनाने में हेल्प करना है, इस डायगोनल को फिफ्टीन बनाने में हेल्प करना है। तो फाइनली एक दो तीन चार, इसे कंट्रीब्यूशन देना है तीन जगह, एक दो तीन, और एक दो तीन चार को कंट्रीब्यूशन देना है दो जगह रो कॉलम, और बीच वाले को कंट्रीब्यूशन देना है चार जगह। तो हमें नौ नंबर भरना है और हमें इतना समझ आ रहा है कि चार नंबर को कंट्रीब्यूशन देना है दो जगह, चार नंबर को कंट्रीब्यूशन देना है तीन जगह, और एक नंबर को कंट्रीब्यूशन देना है चार जगह। क्लियर है? तो अगर हम ये नंबर खोज दें तो वो तो बीच में रहेगा सीधा सीधा, जो चार जगह कंट्रीब्यूशन देगा। अब अगर इतना समझ आ रहा है तो सोचिए अब कंट्रीब्यूशन कैसे खोजें, कौन कितना कंट्रीब्यूशन देगा पता कैसे करें। एग्जाम्पल से स्टार्ट करते हैं। मैं लेता हूँ वन। अगर एक नंबर वन हुआ तो इधर कुछ मतलब वन हुआ तो और एक नंबर कुछ भी हो सकता है, टू हो गया, three, one plus two three, और टोटल फिफ्टीन चाहिए कहीं भी हो हम लोग, तो ये ट्वेल्व होना चाहिए, पर ट्वेल्व तो अवेलेबल ही नहीं है हमारे पास, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। तो आगे चलते हैं, वन, और मैक्सिमम अवेलेबल क्या है हमारे पास नाइन, तो ये क्या होना चाहिए फाइव, ये एक वैलिड कॉम्बिनेशन है। वैसे वन सिक्स एट ये भी वैलिड है, देख लीजिए फिफ्टीन हो रहा है दोनों, वन सेवन सेवन, पर ये तो भैया वैलिड ही नहीं है क्योंकि सेवन तो दो टू हमारे पास है ही नहीं, एक ही है, तो ये कट रहा है। वन एट सिक्स ये इधर रिपीट हो चुका है, देखिएगा अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये रिपीट हो चुका है, तो बाकी ऐसे सब रिपीट होते जाएंगे। तो केसेस कितना है हमारे पास वन का, दो कंट्रीब्यूशन हुआ, और वन अगर दो जगह कंट्रीब्यूशन दे रहा है इसका मतलब वन या तो इधर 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 इधर, इन चार जगह में से कोई एक जगह पे होगा, याद है ना। हम्म, ऐसे ही कंट्रीब्यूशन वन का देखिए, हम टू का भी देखते हैं, टू का देखिए, टू इधर नाइन रख देते हैं, होगा फोर, ये एक वैलिड हो गया, two five six, two sorry eight होगा ये, टू फाइव एट, देख लीजिए फिफ्टीन होना चाहिए, फिर टू सिक्स सेवन ये भी फिफ्टीन हो रहा है, फिर टू सेवन सिक्स, रुक जाइए, ये तो इधर सेम हो गया दोनों, two six seven two seven six number तो सेम हो गया, तो ये तो वैलिड नहीं है, ये वैलिड हुआ, ये वैलिड हुआ, ये वैलिड हुआ, इसके बाद से सब रिपीट होगा। तो टू का कितना केसेस आ रहा है ध्यान से देखने से पता चल रहा है तीन आ रहा है, इसका मतलब टू कॉर्नर लोकेशन पर रहेगा कहीं भी, जो गोल किया है हमने। टू का समझ आया, ऐसी अब आप समझ ही गए होंगे काफ़ी। थ्री का देख लेते हैं, थ्री, थ्री का कंट्रीब्यूशन थ्री नाइन रख दीजिए, तो three nine twelve three fifteen, तो ये वैलिड ही नहीं है, दो बार थ्री आ रहा है, थ्री फोर एट ये तो वैलिड है पूरा, देख लीजिए फिफ्टीन हो रहा है, three plus four seven plus eight fifteen, three five seven ये भी वैलिड है आराम से, थ्री सिक्स सिक्स, ये फिर वैलिड नहीं है, दो बार सिक्स आ गया। फिर अगर थ्री सेवन जाएंगे तो ऑलरेडी सेम रिपीटेड केस आ जाएगा, ऐसे देख लीजिए थ्री सेवन फाइव, तो ये तो ऑलरेडी हो चुका है, तो ये इनवैलिड। टोटल केसेस कितना हुआ थ्री का, दो ही हो रहा है। थ्री का टोटल केसेस दो हो रहा है, तो थ्री भी कोई इवन लोकेशंस पे रहेगा, मिडिल लोकेशंस पे। सिमिलरली आप चाहें तो फोर का देख सकते हैं, four two nine, four three eight, four five six, बस फोर का तीन ही आएगा। तो इसका मतलब फोर कहाँ रहेगा, यही सेंट्रल लोकेशन पे। समझ आ रहा है ना। अब एक फाइनली लास्ट देख लेते हैं फाइव का, क्योंकि अब तक हमें वो नंबर मिला नहीं है जो सेंटर पर है। हमें सेंटर वाला नंबर चाहिए जो चार को सेटिस्फाई करे। देखिए वन दो को कर रहा है, टू तीन को कर रहा है, थ्री भी दो को कर रहा है, फोर तीन को कर रहा है, ठीक है। तो अभी हम देख रहे हैं फाइव का, तो फाइव का क्या क्या केसेस है। एक नाइन रख देते हैं, फाइव नाइन हो गया फोर्टीन, तो five one nine, five two eight, five three seven, five four nine six fifteen. देखो सब फिफ्टीन हो रहा है। अब आगे फाइव फाइव तो पॉसिबल ही नहीं क्योंकि फाइव दो बार रिपीट हो रहा है, है ना। उसके बाद फाइव सिक्स करें तो वही सेम केसेस आने लग जाएंगे। तो इधर हमें पता चल रहा है कि फाइव की टोटल, ध्यान दीजिएगा, फाइव की टोटल कितने केसेस आ रहे हैं हमारे पास। फाइव की total one two three four cases आ रहे हैं, और फोर केसेस वाला तो एक ही पॉसिबिलिटी है, तो वो हो गया हमारा फाइव। तो हमें बहुत हद तक पहुंच चुके हैं हम आंसर तक। अब देखते हैं, फिर समराइज़ कर देते हैं हम क्या क्या सीखे हैं अब तक। अगर वन के वन थ्री सेवन नाइन दो दो इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, टू फोर सिक्स एट ये तीन तीन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, और फाइव जो है वो चार को सेटिस्फाई कर रहा है। इतना हमारा फाइनल आ गया डिसीजन। अब बस भरना शुरू करते हैं। हो गया क्वेश्चन, इतना ही था दोस्तों। ये आपको मैं लिख के बता रहा हूँ, इससे इतना टाइम लग रहा है, नहीं तो अगर आप खुद से सोचोगे एक बार समझ के तो बहुत जल्दी हो जाएगा। मैं ये विश्वास के साथ मैं कह सकता हूँ। चलिए इधर भरते हैं। बीच में क्या आएगा, फाइव, डाउट ही नहीं इसमें तो, बीच में तो फाइव ही आ गया बिकॉज फाइव चार इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, अभी हमने देखा। इधर फाइव आ गया। अब मन से रखो, इधर कुछ भी रख दो, वन रख दिया हमने, तो ये अगर वन हो रहा है तो ये क्या होगा, नाइन फाइव वन नाइन। अब हमने देखा था वन का इक्वेशन क्या क्या था, याद आ रहा है हमने वन का इक्वेशन क्या क्या देखा था हमने। एक तो था one five nine one six eight, ये दो इक्वेशन हैं वन के, तो वन फाइव नाइन तो एक तो है ही, तो वन के इस साइड में क्या रहेगा, वन सिक्स एट ऑब्वियसली, तो रख दो सिक्स एट, कुछ भी रखो सही होगा। अब बाकी तो बस फिलअप करना है। Eight five thirteen two fifteen, nine two eleven into eleven plus four fifteen, और ये क्या हो गया eight four twelve three fifteen, five three eight seven fifteen. अगर आप चेक कर लीजिए अभी आप one two three four five six seven eight nine, नौ का नौ नंबर भर दिया है। अब देख लेते हैं क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है कि नहीं।
Six plus one seven plus eight fifteen, very good. Twelve plus three fifteen, very good. Nine eleven plus four fifteen, ये हो रहा है। ऐसे देख लेते हैं, thirteen eight three eleven plus four fifteen, nine five fourteen plus one fifteen, thirteen plus two fifteen. ऐसे देख लेते हैं, six five eleven plus four fifteen, eight five thirteen plus two fifteen. देख लिया आपने, हमने जहाँ जहाँ रखा आराम से सारा क्राइटेरिया फुलफिल हो गया। तो इसका मेन गेम कहाँ था? मेन गेम था ये फाइव में। अगर हम फाइव रख देते हैं और किसी एक का भी वन टू किसी का भी इक्वेशन निकाल देते हैं, बाकी सब अपने आप भरता जाएगा और सब सही होगा। देखिए आराम से आपका आंसर हो सकता है कुछ और आया होगा, मतलब पर इतना कंडीशन सेंट्रल होगा ही कि आपका फाइव बीच में रहेगा और वन थ्री सेवन नाइन चार ये सब ये सब लोकेशन सेंट्रल लोकेशन में रहेंगे, सेंट्रल लोकेशन में। बाकी two four six eight corner location में रहेंगे। इतना आना चाहिए, बाकी इधर उधर डायमेंशन जो भी हो चलेगा। ये हमारे मेन चीज़ है।
तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा और ये पज़ल से कुछ सीखने को मिला, जैसे कि सोचने का तरीका हो गया, ऐसे क्वेश्चंस को अप्रोच करने का तरीका हो गया, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। तब तक के लिए ध्यान रखना, मिलते हैं अगले संडे को। जय हिंद।